Bihar विधानसभा आम चुनाव दो हज़ार बीस को लेकर कई स्तर प्रशासनिक तैयारियां की जा रही हैं। इस बार नामांकन ऑनलाइन एवं मैनुअल दोनों तरीके से किया जा सकेगा, परंतु यदि नामांकन ऑनलाइन किया जाता है तो वैसी स्थिति में ऑनलाइन दस्तावेज डाउनलोड कर भौतिक रूप से पुनः निर्धारित अवधि में निर्वाची पदाधिकारी को आवश्यक कार्रवाई हेतु उपस्थापित किया जाएगा। नामांकन के समय निर्वाची पदाधिकारी के कक्ष में इस बार अभ्यर्थी के साथ दो लोगों की ही अनुमति है एवं दो गाड़ियां ही अनुमान्य है। नामांकन दाखिला संबंधित निर्वाची पदाधिकारी के कार्यालय प्रकोष्ठ में संपन्न होगा। जिला निर्वाचन पदाधिकारी ने कहा कि नाम वापसी के पश्चात अंतिम रूप से चयनित अभ्यर्थी को अगले चार दिनों के अंदर तथा चुनाव की तिथि से अड़तालीस घंटे पहले प्रिंट मीडिया, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में आपराधिक इतिहास की जानकारी देनी है। इस संदर्भ में संबंधित राजनीतिक दल भी अभ्यर्थी के बारे में सूचना राज्य निर्वाचन आयोग को उपलब्ध कराएंगे। अभ्यर्थियों की कारकेड में गाड़ियों की कुल संख्या पाँच से अधिक नहीं होंगी। शेष गाड़ियों के अंतराल अवधि आधे घंटे का होगा। डोर टू डोर प्रचार अभियान में कुल व्यक्तियों की संख्या मात्र पाँच होगी। अभ्यर्थी राजनैतिक सभा एवं जुलूस के लिए अपने निर्वाची पदाधिकारी के स्तर पर स्थापित सिंगल विंडो के माध्यम से चौबीस घंटे के अंदर अनुमति अभ्यर्थी राजनैतिक सभा एवं जुलूस के लिए अपने निर्वाची पदाधिकारी के स्तर पर स्थापित सिंगल विंडो के माध्यम से चौबीस घंटे के अंदर अनुमति प्राप्त कर सकेंगे। इस बार मतदान केंद्रों पर कोरोना संक्रमण के रोकथाम के लिए व्यापक उपाय किए गए हैं।
है, मुख्यालय में ही अवस्थित है, अलौली विधानसभा क्षेत्र का और खगड़िया विधानसभा क्षेत्र का। और अनुमंडल कार्यालय में ही दोनों नामांकन के लिए कक्ष चिन्हित किए गए हैं। तो यहाँ पर तैयारी की गई है, कुछ आवश्यकताएं हैं जिसके संबंध में मैंने निर्देशित किया है। निश्चित रूप से इस बात का ध्यान रखा जाना है कि जो भी भारत निर्वाचन आयोग द्वारा समय समय पर जो दिशा निर्देश दिए गए हैं कोविड के संक्रमण को रोकने के लिए और साथ ही साथ जो सामाजिक दूरी का अनुपालन किया जाना है और मास्क इत्यादि पहनना, उसका अनुपालन किया जाए, सुनिश्चित किया जाए। सौ मीटर के दायरे के बियॉन्ड कोई भी अभ्यर्थी जो है वो अपनी गाड़ी नहीं ला सकेंगे और गाड़ी का जो अधिकतम सीमा है वो भी तय किया गया है। अभ्यर्थी अपने साथ अलग से दो और वाहन ला सकते हैं। साथ ही उनके साथ नामांकन कराने के लिए दो उनके अतिरिक्त लोग नामांकन कक्ष में प्रवेश करेंगे, जो कि पिछले विगत जो चुनाव हुए हैं उससे थोड़ा अलग है। ये कोविड को ध्यान में रखते हुए इसको किया गया है।
इस बार ऑनलाइन फैसिलिटी भी नामांकन की दी गई है। यदि कोई भी अभ्यर्थी ऑनलाइन फैसिलिटी का लाभ उठाते हैं तो वैसी परिस्थिति में उनको नामांकन की पूरी प्रक्रिया जो है उसमें कंप्लीट करते हुए जो डिटेल्स भरना है उसके प्रिंट आउट को लेकर आने की आवश्यकता होगी। ऐसा नहीं है कि उन्होंने ऑनलाइन नामांकन कर लिया तो वहीं से उनका हो जाएगा, उनको उसका प्रिंट आउट लेके आना होगा और यहाँ पर वो उसको जमा करा सकेंगे। और जो समय सीमा उसकी तय की गई है ग्यारह बजे से तीन, अभी धारा एक सौ चौवालीस प्रवृत्त है और कहीं पर भी जमावड़ा इत्यादि अलाउड नहीं है। यदि कोई भी कैंडिडेट या संभावित कैंडिडेट ऐसा प्रयास करते हैं जिससे कि कोविड गाइडलाइंस का उल्लंघन हो रहा हो, तो वैसी परिस्थिति में जो भी विधि सम्मत कार्रवाई है धारा एक सौ चौवालीस के उल्लंघन के लिए और साथ ही साथ महामारी अधिनियम के तहत जो उल्लंघन हो रहा है, दोनों ही केसेस काफ़ी संज्ञेय प्रवृत्ति के हैं और उसमें समस्या उनके सभाओं को आयोजित करने के लिए भी ऑनलाइन व्यवस्था की गई है। परमिट्स की लोग अप्लाई कर सकते हैं ऑनलाइन। यहाँ पर भी सिंगल विंडो काउंटर्स विधानसभा वार बनाए गए हैं जहाँ पर लोग आवेदन दे सकेंगे और चौबीस घंटे के अंदर उनको या तो अनुमति मिलेगी या अनुमति नहीं मिलेगी।